नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं नाइन्थ ऑफ जुलाई 2023 के बारे में। 9 जुलाई 2023 का ये दिन आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है, कौन-कौन सी वैदिक रेमेडीज आज के दिन में आपके लिए अच्छी रहेंगी, क्या रहेगा आज का एंजल नंबर, और क्योंकि आज रविवार का दिन है तो रविवार के दिन कौन सा स्पेसिफिक मेडिटेशन आपको करना है जो आपके लिए रहेगा बेहद खास। सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में, अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो जाए। देखिए, दिन जो है ये काफ़ी ज़्यादा बैलेंस्ड दिन दिखाई देता है। आज का दिन आप सभी के लिए थोड़ी सी पॉजिटिविटी लेकर के आएगा और थोड़ा सा कॉन्फिडेंस जनरेट करता हुआ नजर आएगा। तो इसीलिए आप सभी को आगे बढ़ने का और अपने आप को मोटिवेट करने का पूरा पूरा मौका मिलता हुआ नजर आता है। ये वो दिन है जो बड़ी-बड़ी बीमारियों को ठीक करने में आपकी मदद करता है, रिकवरी देने की कोशिश करता है और साथ ही साथ आप सभी को पॉजिटिव बना करके आगे बढ़ाने में आपकी मदद करता है। आत्मविश्वास को बढ़ाने का बहुत बड़ा काम करता है इस तरह का दिन। तो इसीलिए जिस तरह के योग इस दिन में बन रहे हैं, ये योग आप सभी के आत्मविश्वास को बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, आपके कॉन्फिडेंस को जनरेट करने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे हैं और आने वाले सप्ताह में आई हुई सारी परेशानियों को दूर करने के लिए आपको आज अपने आप को पूरी तरह से स्ट्रांग बनाकर रखने की ज़रूरत है। एंड डेफिनेटली आप ऐसा करेंगे और आपका ये दिन और भी ज़्यादा अच्छा जाता हुआ नजर आएगा। आज के दिन में आप सभी को फाइनेंशियली मुझे नहीं लगता कि कोई दिक्कत रहेगी। फाइनेंशियली बिल्कुल बैलेंस्ड दिन दिखाई देता है यहाँ पर। फैमिली के साथ बहुत अच्छे से आप इन्वॉल्व हो पाएंगे आज के दिन में और साथ ही साथ आज के दिन में फैमिली को लेकर के कुछ पॉजिटिव न्यूज़ आपको देखने को मिल सकती है। कोई गेस्ट आपके घर पे आ सकते हैं, किसी व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है जो कि बहुत सालों पहले उससे मुलाकात हुई थी, तो कुछ इस तरह के भी योग यहाँ पर बनते हैं। आज का दिन मिलनसार दिन है। मिलनसार दिन मीन्स कि आपको दूसरों से मिल करके और मिलजुल करके रहने की कोशिश जरूर करनी चाहिए। आज के दिन में सेहत, जैसे मैंने कहा, काफी ज्यादा अच्छी रहेगी। डिप्रेशन में अगर आप हैं तो आज आप बाहर आ सकते हैं, इस तरह के योग बनते हैं। ब्लड प्रेशर के अगर आप मरीज हैं तो आज बहुत अच्छी रिकवरी आपको देखने को मिल सकती है। किसी भी तरह का ऑपरेशन आपका हुआ है या होने वाला है तो वो भी आपका सक्सेसफुल जाता हुआ दिखाई देगा। इस तरह के योग यहाँ पर बिल्कुल बन रहे हैं। तो ओवरऑल देखा जाए तो हेल्थ में और मेडिकल साइंस में यहाँ पर आपको तरक्की देखने को मिलेगी, काफी ज्यादा अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। आप पढ़ाई कर रहे हैं और मेडिकल साइंस की तैयारी कर रहे हैं तो भी मैं ज़रूर कहूँगा कि आज का दिन आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। आज के दिन में आप सभी थोड़ी सी कोशिश करें और फ्यूचर को लेकर के कुछ प्लान करने का प्रयास ज़रूर करें, आप सभी को अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे।
इसी के साथ साथ इस दिन को और अच्छा बनाने के लिए आप सभी को कौन सी वैदिक रेमेडीज करनी है नोट कर लीजिएगा प्लीज। किसी विशेष कार्य से अगर आप बाहर जाते हैं तो आज के दिन में आप रेड कलर का, ऑरेंज कलर का, ब्राउन कलर का और मैरून कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसी के साथ साथ आप सभी आज सुबह सुबह सूर्य देव को नमन जरूर कर लीजिएगा और अपने पिताजी से आशीर्वाद जरूर ले लीजिएगा, ये भी आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसी के साथ साथ आज के दिन में आप सभी को थोड़ा सा पेशेंस रखने की ज़रूरत है, अपनी वाणी पर थोड़ा सा नियंत्रण रख के चलें तो उससे भी आप सभी को अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। आज के दिन में जो एंजल नंबर है वो भी आप नोट कर लीजिएगा प्लीज़, बहुत ही ज़्यादा अच्छा नंबर है आज का, नंबर नोट कर लीजिएगा थ्री फोर सेवन सेवन फोर, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत पॉजिटिव नंबर है और ये नंबर भी आपके दिन को अच्छा बनाने में आपकी मदद करता हुआ नजर आएगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आज का दिन कौन सी राशि के लिए, नंबर के लिए और अल्फाबेट के लिए अच्छा जाने वाला है, नोट कर लीजिएगा प्लीज। राशियों में यहाँ पर बात कर ली जाए तो आज का दिन जो रहेगा ये वृषभ राशि के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिन दिखाई देता है। कन्या राशि को काफ़ी ज़्यादा अच्छे बेनिफिट्स मिलते हुए दिखाई देते हैं। तुला राशि के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिन दिखाई देता है। धनु राशि वालों को भी अच्छा खासा फायदा मिलता हुआ नजर आएगा और मीन राशि वालों के लिए भी ये दिन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। नंबर्स में बात कर लें तो नंबर एक, नंबर चार, नंबर पाँच, नंबर सात और नंबर आठ के लिए दिन काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। अल्फ़ाबेट्स में देख लिया जाए तो अल्फ़ाबेट्स में B, D, H, M, N, L, P, S और वी आप सभी को काफ़ी ज़्यादा फायदा मिलता हुआ नजर आएगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर गोल्डन विश टाइम के बारे में। आज के दिन में कौन सा रहेगा गोल्डन विश टाइम? देखिए वैसे तो पूरा ही दिन अच्छा है, बट फिर भी आज के दिन में स्पेशली एक बजे से लेकर के तीन बजे तक का समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। इस समय में थोड़ा सा मनन और चिंतन कर सकते हैं, थोड़ा सा योजनाओं पर प्लान कर सकते हैं, ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहेंगी। आज के दिन में आप सभी को सुबह सुबह 10 से साढ़े दस का समय थोड़ा सा अवॉइड करके चलना चाहिए ताकि आप सभी को किसी तरह की परेशानी ना हो। अगर आज आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला समय आप सभी के लिए काफी ज्यादा अच्छा जाता हुआ दिखाई देता है। आने वाले साल में आप सभी को कई तरह के नए रास्ते मिलते हुए दिखाई देते हैं। खासकर करियर में बहुत अच्छे रिजल्ट्स यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। नई जॉब सर्च कर रहे हैं, नई अपॉर्चुनिटी देखने की कोशिश कर रहे हैं तो आप सभी को पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलते हुए नजर आएंगे। तो आने वाले साल का पूरा पूरा फायदा उठाइए और अपने साल को हर तरह से अच्छा बनाने की कोशिश जरूर कर लीजिए।
अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के दिन में कौन सा मेडिटेशन आपको करना है जो आपके लिए रहेगा बेहद खास और इस रविवार के दिन को बनाएगा और भी ज़्यादा अच्छा। देखिए, हर एक मेडिटेशन डेफिनेटली कोई एनर्जी जनरेट करता है, कोई एनर्जी लेकर के आता है और आप सभी को काफ़ी तरह के अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिल जाते हैं। तो इसी तरह से ये रविवार का दिन भी आपके लिए कुछ कुछ खास करता हुआ नजर आएगा। जैसे कि मैंने बताया, आज के दिन में कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा होगा और अपना आत्मविश्वास बढ़ाने की आपको कोशिश ज़रूर करनी है। तो आज का जो ये मेडिटेशन भी रहेगा ये आत्मविश्वास को बढ़ाने के लिए काफ़ी ज़्यादा मददगार रहेगा। आप सभी को क्या करना है, आप सभी को ऐसी जगह पर बैठना है जहां पर आपका बैक जो रहे वो साउथ की तरफ रहे और फ्रंट जो रहे वो नॉर्थ की तरफ रहे। मतलब कि जब आप मेडिटेशन कर रहे हैं तो आप नॉर्थ को देख रहे होंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसके बाद देखिए, डायरेक्शन बहुत ज़्यादा मैटर करता है जब आप मेडिटेशन करते हैं। इसके बाद जब भी आप मेडिटेशन करेंगे तो अपने पास में कुछ रेड कलर का और कुछ येलो कलर का लेकर के ज़रूर बैठ जाइएगा, ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अगर आपके घर में रेड लाइट है, रेड बल्ब है, तो आप क्या करें, सारे घर की लाइट बंद करके और उस रेड बल्ब की रोशनी में बैठ करके भी इस मेडिटेशन को कर सकते हैं। इससे भी आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। आपको तीन बार गहरी सांस लेनी है, बिल्कुल गहरी सांस, और उसके बाद आप सभी को क्या करना है, धीरे धीरे अपनी आंखें बंद करनी है और उन चीज़ों पर फोकस करना है जो आपके भविष्य में आने वाली है और जिसमें आप अपने आप को थोड़ा सा वीक महसूस करते हैं। इसके बाद धीरे धीरे आपको उन चीज़ों में अपने आप को इन्वॉल्व करना है और उन चीज़ों को सही करने की कोशिश करनी है और उन चीज़ों को लेकर के अपने आप को मोटिवेट करने का प्रयास करना है। जैसे जैसे आप ये करेंगे वैसे वैसे आपको और ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलता हुआ नजर आएगा। और 15 मिनट भी अगर आपने इस मेडिटेशन को कर लिया तो 15 मिनट के बाद आप अपनी एनर्जी को खुद ब खुद महसूस कर पाएंगे कि कितना आप पॉजिटिव यहाँ पर फील कर रहे हैं। सो ओवरऑल ये समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। इस दिन में आप सभी को अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे एंड ये दिन आप सभी को और अच्छी पॉजिटिविटी लेकर के देने वाला रहेगा। इस दिन को और अच्छा बनाने के लिए जो रेमेडीज़ मैंने बताई है वो याद से कर लीजिएगा, भूलिएगा बिल्कुल भी मत। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर मैं आप सभी को बता देता हूँ, अगर आप सभी वास्तु सीखना चाहते हैं, वास्तु से रिलेटेड अपने ज्ञान को बढ़ाना चाहते हैं, तो मुझे आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। आगे की सारी जानकारी आपको व्हाट्सएप पे मिल जाएगी। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ पूछना चाहें, जानना चाहें, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहें, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूं। धन्यवाद।